हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो मैं आपको evs pedagogy से रिलेटेड 2011 से लेकर 18 में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, उससे रिलेटेड मैंने आपको एक एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट कर रखी थी, जिसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको करवा दी थी 19 वीडियो तक। अगर आपने देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हो ताकि आने वाले एग्जाम को आपको क्रैक करने में आपकी हेल्प कर सके। ओके, तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए चलिए आज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या बोल रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्य ग्राम सभा के कार्य हैं। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको वो चुनना है जो ग्राम पंचायत यानी ग्राम सभा के कार्य होते हैं। पहला, पंचायत की वार्षिक लेखा का परीक्षण करना। दूसरा, सामाजिक आर्थिक विकास की योजनाओं के कार्यक्रम को स्वीकृति देना। तीसरा, गरीब उन्मूलन कारण हेतु लाभार्थियों को पहचान करना। और चौथा, सामाजिक आकर्षण करना। तो इन चार ऑप्शन में से आप देख सकते हो जो पंचायत सभा होती है उसका कार्य क्या-क्या होता है। तो देखो, पहला ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, जो पंचायत की वार्षिक लेख होते हैं उसका परीक्षण करना ही आपका पंचायत सभा यानी ग्राम सभा का कार्य होता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। दूसरा, सामाजिक आर्थिक विकास की योजनाओं का कार्यक्रम की स्वीकृति देना, यानी कि जो आपके प्लान्स होते हैं सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, समाज यानी कि आपका पूरा जो ग्राम होता है उसके विकास के लिए, तो ये भी आपका ग्राम सभा का कार्य होता है। तीसरा, गरीब उन्मूलन कार्य हेतु लाभार्थियों की पहचान करना, मतलब जो गरीबी रेखा से नीचे है उनकी पहचान करना और उनके लाभार्थियों को जो लाभ दिए जा रहे हैं उनको उसको प्रोवाइड करवाना, तीसरा भी सही था। चौथा है आपका सामाजिक आकर्षण करना, मतलब जो आपके सोशल एडिट्स होते हैं वो आपका ग्राम सभा नहीं करती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। बाकी तीनों के तीनों सही थे, लेकिन यहाँ पर कई बच्चे उपयुक्त सभी लगा के आ जाते हैं, लेकिन चौथा आपका ग्राम सभा का कार्य नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, रसोई घर में अग्नि से सुरक्षात्मक उपाय के रूप में क्या अपनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, रसोई घर हो, ऑफिस हो, स्कूल हो, हर जगह पर आग से बचने के लिए फायर एक्सटेंशन लगाया जाता है, मतलब अग्निशामक यंत्र जिसको हिंदी में कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल, सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जाती है। ध्यान रखिएगा, कोई भी नदी कितनी प्रदूषित है उसको नापने के लिए बायो ऑक्सीजन डिमांड जो होता है, एक तरीके का यंत्र होता है, उस चीज से नापा जाता है, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, ऑप्शन नंबर थर्ड BOD उसकी शॉर्ट फॉर्म होती है। ओके, इसी के द्वारा नदी के प्रदूषण के स्तर का माप किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है, यानी कि जो फोक डांस होते हैं आपके आंध्र प्रदेश का, वो पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कि आपके classical dance and folk dance zone zone से हो सकते हैं, जिस जिस राज्य के, वो इंपॉर्टेंट मैंने आपको बारह बताए थे। तो आंध्र प्रदेश का जो फोक डांस होता है वो कौन सा है आपका? कथकली, कुचिपुड़ी, यक्षगान या कथक। तो ध्यान रखिए कथक जो है वो आपका यूपी का है, यक्षगान जो है आपका वो कर्नाटक का है और कथकली जो है आपकी वो केरल की है। तो कुचिपुड़ी बचा और कुचिपुड़ी ही आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में एल्युमिनियम की खान है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाने के चांसेस हैं। एल्युमिनियम के खान हो गए, सीमेंट के खान हो गए, वो मैंने आपको बताया था कहाँ कहाँ पर है। तो एल्युमिनियम की जो खान है वो आपकी उड़ीसा के अंदर है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्ज वसूल करने वाले को पुराने समय में किस नाम से पुकारा जाता था? तो ध्यान रखिएगा जो पुराने जमाने में जो कर्ज वसूलते थे उनको क्या कहा जाता था, जो कि आजकल एजेंट के रूप में कहा जाता है। तो मुंशी या मुकदम, साहूकार या लालाजी। तो ध्यान रखिएगा लालाजी होते थे वो दुकान पर बैठने वाले, मुंशी जो होते थे पूरे बही खातों का आपके जो बिजनेसमैन होते थे उस टाइम के, उनका सामान या उनकी चीज़ों का रख रखाव करने वाले, साहूकार जो होते थे वो ब्याज पर पैसे दिया करते थे, लेकिन जो आपका वसूल करते थे उनको मुकदम कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिरहम किस देश की मुद्रा का नाम है? तो दिरहम जो है वो आपकी कौन से स्टेट की करेंसी है, कौन से देश की करेंसी है? जापान, अबू धाबी, चीन या जर्मनी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था, जो कि जब मैं आपको थियोरेटिकल पोर्शन बता करवा रहा था उस समय ये आपका बताया भी था मैंने, दिरहम जो होती है वो अबू धाबी की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिथिला लोक चित्रकला का लोकप्रिय नाम है। तो ध्यान रखिएगा जो ये मिथिला है वो आपका फ्लॉक पेंटिंग है, जो कि पॉपुलर है। कहाँ पर आपकी किस पेंटिंग से किस लोकप्रिय नाम है ये? पहला आपका वारली, दूसरा आपका मडाना, तीसरा मधुबनी या चौथा आपका अल्पना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। जो आपकी मिथिला है वो कहीं ना कहीं आपका नाम हल्का सा साउंड आ रहा है बिहार से रिलेटेड होता है, और मधुबनी भी क्या है, बिहार से रिलेटेड। तो मिथिला लोक चित्रकला जो है वो मधुबनी के लोक नाम पर है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन चुनिए। तो कौन सा सही कथन है, चलिए देखते हैं। पहला, इस चित्र को बनाने में नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा, इस चित्र में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पक्षी, मछली आदि दिखाए जाते हैं। तो अब तक ये दोनों पॉइंट बिल्कुल सही है, मधुबनी चित्र की ये विशेषता है।
तीसरा, यह लोक चित्रकला बहुत पुरानी है और इसका नाम मधुबनी नामक स्थान के नाम पर पड़ा है, जो कि कहाँ पर है? बिहार में है। तीसरा भी सही था। चौथा, मधुबनी राजस्थान के अति प्रसिद्ध जिला है। राजस्थान का नहीं, ये बिहार का अति प्रसिद्ध जिला है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल गलत हो गया और पहला, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही आंसर था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा आपका एक, दो और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमिलित कीजिए, मतलब मैचिंग करने हैं आपको, तो कौन कौन सा है चलिए देखते हैं। पहला आपका कलमकरी, तो ध्यान रखिएगा जो कलमकरी होता है ये आपका आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला हो गया आंध्र प्रदेश का। दूसरा आपका पिथौरा, तो पिथौरा जो होता है वो आपका मध्य प्रदेश में है, सेकंड सही हो गया। तीसरा आपका वारली, जो कि कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर ही है, और मधुबनी कहाँ है? बिहार में ही है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए का, फर्स्ट का ए, सेकंड का बी, थर्ड का सी और फोर्थ का डी। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था, वो आपका ये पूरे के पूरे मैच कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, EVS संक्षेपण डैश अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो ये लास्ट से लास्ट वाली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि EVS की फुल फॉर्म पूछी जाए तो क्या होती है EVS की फुल फॉर्म? इन्वायरमेंटल स्टडीज। ना ही इन्वायरमेंटल सोर्स, सोर्स होता है, ना ही स्किल्स होता है और ना ही आपका साइंस होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। EVS की फुल फॉर्म होती है एनवायरमेंटल स्टडीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस वायुमंडल के ताप को बढ़ाने उत्तरदायित्व मानी जाती है? तो कौन सी ऐसी गैस है जो कि वायुमंडल के ताप को बढ़ाने में सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है? तो वो कार्बन डाइऑक्साइड है, जिसको ग्रीन हाउस गैस के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था, जो कि तापमान वायुमंडल का बढ़ाने में उत्तरदायित्व मानी जाती है। और सबसे ज़्यादा जो बढ़ा रहा है तापमान वो कौन सी कंट्री है, कौन सा आपका देश है? तो यूएसए है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि ज़्यादा तेज गति या तेजी से चलती है, कहाँ चलती है? निर्वात मतलब वैक्यूम में, पानी में, हवा में या लकड़ी में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे कि आपकी जो ध्वनि है वो सबसे तेज गति कहाँ से जाएगी, किस में से जाएगी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। देखने में बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन जो वुड होती है, लकड़ी होती है, उसमें जो ध्वनि होती है वो बहुत तेज गति से चलती है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुबनी चित्र को बनाने के लिए चित्रकारों द्वारा उपाय किए जाने वाले रंग होते हैं। जो रंग इस्तेमाल किए जाते हैं मधुबनी पेंटिंग को बनाने में, वो सारे के सारे नेचर से प्राप्त किए वाले रंग होते हैं, कोई भी आर्टिफिशियल रंग नहीं होता है। तो कौन सा सही आंसर होगा? देखिए, पिसे हुए चावल के रंगीन घोल, दूसरा विशेष प्रकार के बने पोस्टर रंग, तीसरा अति उत्तम गुणवत्ता के फाइबर पेंट, या चौथा सोने चांदी को घोलकर बनाए गए पेंट। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका, पिसे हुए चावल के जो रंगीन घोल बना लिए जाते हैं, पत्तों से हरा रंग ले लेंगे, हल्दी से पीला रंग ले लेंगे, इसी प्रकार से अलग अलग चीज़ों से रंग लेकर वो चावल के घोलों में मिलाकर उससे पेंटिंग बनाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज की वीडियो में। तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जाकर जरूर करिएगा कि आपके टोटल क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन सही हुए, ताकि आपका मुझे फीडबैक मिल सके। अगर किसी क्वेश्चन में कोई परेशानी हो तो मैंने पहले थ्योरेटिकल पोर्शन करवा रखा है, जाकर आप उसको देख सकते हो, आपका रिवीजन भी हो जाएगा, जो कि आने वाले 7 जुलाई के एग्जाम के लिए बहुत आपकी मदद करेंगे। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।